प्यारे साथियों नमस्कार, स्वागत है फिर से स्टडी विथ ravi पर। आज हम बात करेंगे साथियों bihar board entrance exam 2024 की। जी हाँ दोस्तों, bihar board entrance exam 2024 की आज हम बात करने वाले हैं। यकीन बैच में आप सभी का मोस्ट वेलकम है, स्वागत है। तो चलिए आज हम बात करेंगे साथियों solide state यानी ट्वेल्थ के chemistry का फर्स्ट चैप्टर से पाँच ऐसे क्वेश्चन जो बिहार पर bihar board परीक्षा 2024 में बार बार रिपीट किए गए हैं। जी हाँ साथियों, बार बार रिपीट किए गए ठोस अवस्था के इस चैप्टर से आज हम देखेंगे पांच बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और 2024 में फिर से वो प्रश्न आने लायक होगा। तो चलिए साथियों, बिना समय को गवाए हुए फटाफट अंदाज में पांच क्वेश्चंस को तैयार करते हैं हम ठोस अवस्था से। तो चलिए साथियों, अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और साथ ही साथ अपने दोस्तों को पास शेयर कर दें, क्योंकि ये पांच क्वेश्चंस आप कॉपी में लिखकर और बार-बार याद कर ले, इसको अभी से ही शॉर्ट नोट्स बना ले साथियों। और इसका अगर पीडीएफ चाहिए तो प्लीज़ telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाकर वहाँ से आप लोग telegram channel को आवश्यक ज्वाइन कर ले ताकि वहाँ पर आपको इसका पीडीएफ मिल जाए और आप याद करने में आपको ये आसान हो। तो चलिए साथियों, चलते हैं ठोस अवस्था के उस पांच क्वेश्चंस जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस और साथ ही साथ अपने दोस्तों को पास शेयर। चलिए लघु उत्तरीय प्रश्न की बात करेंगे साथियों। पांच ऐसे लघु उत्तरीय प्रश्न जो आपके परा bihar board entrance exam 2024 में बार बार पूछा गया है। यहाँ पर हमने मेंशन भी किया हुआ है, तो ये एक दो मेंशन किया हुआ है, ऐसे अठारह उन्नीस, ऐसे सत्रह, दस से पंद्रह साल में बार बार ये क्वेश्चन रिपीट किया गया है, इसलिए यहाँ पर हमने मात्र एक ही एक ही यहाँ पर लिखा है, क्योंकि आपको विश्वास हो कि हाँ ये रिपीट किया गया है। तो चलिए साथियों, फर्स्ट क्वेश्चन से शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने, मुझे पूरा विश्वास है, पूरा विश्वास है कि आपको पूरा क्लियर, क्लियर दिख रहा होगा। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि क्रिस्टल बिंदु त्रुटि से आप क्या समझते हैं। क्रिस्टल बिंदु त्रुटि से आप क्या समझते हैं। साथियों आपको बता दें, ये क्वेश्चंस लगभग 10 साल में पाँच बार रिपीट, पाँच से छः बार रिपीट कर दिया गया है। क्रिस्टल बिंदु त्रुटि से आप क्या समझते हैं। क्रिस्टल बिंदु त्रुटि से आप क्या समझते हैं। दस से दस साल में पाँच बार ये क्वेश्चन रिपीट किया गया। कितने बार? पाँच से छः बार ये क्वेश्चन रिपीट किया गया है। तो चलिए, चलिए इसका बिंदु दोष पहले हम लिखेंगे यहाँ पर। ऐसे ही आपको लिखना है bihar board में, क्योंकि वहाँ पर आपको अगर सही से नहीं लिखते हैं तो नंबर भी काट लेता है। तो चलिए इसका आंसर जानते हैं।
कहता है कि बिंदु दोष क्रिस्टलीय ठोस में परमाणु या आयनों की आदर्श व्यवस्था में अनियमितता अथवा विचलन के कारण उत्पन्न त्रुटि को बिंदु दोष कहते हैं। इसको परमाणुवीय अपूर्णता भी कहते हैं। क्या फिर से समझिए कि बिंदु दोष क्रिस्टलीय ठोस में परमाणु या आयनों की आदर्श व्यवस्था में अनियमितता अथवा विचलन। मान लीजिए ये एक बॉक्स है और यहाँ पर ये आयन है, एकदम लाइन में सजा हुआ आयन है और बोल रहा है कि क्रिस्टल ठोस में परमाणु या आयनों की आदर्श व्यवस्था, ये क्या है, आइडियल है, आदर्श व्यवस्था है। और इसमें अनियमितता, मान लीजिए कि ये ऐसा हो जाए, अनियमित हो जाए, ऐसे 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 बिखर जाए पूरी तरह से, अथवा विचलन, क्या बोला है, विचलन, मतलब ये लाइन में है, एकदम लाइन में है और ये ऐसे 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 हो गया, यानी विचलित हो गया के कारण जो त्रुटि उत्पन्न हुई। मान लीजिए एक मिनट यहाँ पर आपको बताता हूँ, ये देखिए इसमें क्या हुआ, त्रुटि उत्पन्न हो गया। जैसे पहले, पहले था ऐसे ऐसे लाइन में था, सॉरी ऐसे ऐसे लाइन में था, अब क्या हुआ, ऐसे कभी ऐसे कहीं ऐसे और कहीं ऐसे हो गया। तो यहाँ पर जो ये त्रुटि है, जी हाँ दोस्तों, ये जो जगह है इसी को क्या कहते हैं, बिंदु दोष कहते हैं। क्या कहते हैं, बिंदु दोष कहते हैं। चलिए डिफिनेशन पढ़ते हैं, पॉइंट डिफेक्ट्स। क्रिस्टल ठोस में परमाणु या आयनों की आदर्श व्यवस्था में अनियमितता अथवा विचलन के कारण उत्पन्न त्रुटि को बिंदु दोष कहते हैं। इसको परमाणुवीय अपूर्णता भी कहते हैं। क्या इसको परमाणुवीय अपूर्णता भी कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। आगे बोल रहा साथियों कि क्रिस्टल, क्या बोल रहा है कि क्रिस्ट, ठोस क्रिस्टल में यह बिंदु दोष अवयवी कण धनात्मक और ऋणात्मक या परमाणु को अपने नियमित स्थान से लुप्त हो जाते हैं। हमने क्या बताया, अपने नियमित स्थान से लुप्त हो जाते हैं और अपने स्थान को छोड़कर क्रिस्टल जालक में अन्य स्थान पर चले जाते हैं। आपको समझाता हूँ। मान लीजिए ये है और इसमें ऐसे ऐसे था, लाइन बाय लाइन था। हुआ क्या कि ये वाला ये, ये जो उठ के और यहाँ पे आ गया, कहाँ, यहाँ पे आ गया। इसी को कहते हैं कि क्रिस्टल में, ठोस क्रिस्टल में बिंदु दोष धनात्मक और ऋणात्मक के परमाणु को अपने नियमित स्थान से लुप्त हो जाना या अपने स्थान को छोड़कर क्रिस्टल जालक में अन्य स्थान पर चले जाने के कारण उत्पन्न होता है। चलिए साथियों आगे चलते हैं। आशा करता हूँ कि आपको समझ में आ रहा होगा और ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 10 साल में लगभग 5 से 6 बार क्वेश्चन से रिपीट किया गया है और आपको यहाँ पर लिखना है कि बिंदु दोष। चलिए बिंदु दोष को कितने भाग है आप बताते हैं। एक है रस समीकरण मिति या एस्ट्रो, स्टोइकियोमेट्रिक दोष। क्या एक रस समीकरण मिति या स्टोइकियोमेट्री दोष। दूसरा है अरस समीकरण मिति या नॉन स्टोइकियोमेट्री दोष। और तीसरा है अशुद्ध ठोस, फॉल्स सॉलिड। चलिए इसका भी दो पार्ट है, एक है रिक्तिका और एक है अंतर्काशी दोष। अंतर्काशी दोष भी दो भागों में बांटा गया है, शॉटकी दोष और फ्रेंकल दोष। यह है दोस्तों बिंदु दोष का प्रकार। क्या बिंदु दोष का प्रकार है? इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और बराबर से कॉपी में बना लीजिए। जी हाँ दोस्तों, तो ये रहा फर्स्ट क्वेश्चन। अगर इतना आप कर देते हैं तो लघु उत्तरीय में आपको दो नंबर पक्का मिल जाएगा। कितना? दो नंबर फिक्स हो जाएगा। bihar board 2024 में ये दो नंबर फिक्स करा देगा आपको। अगर आप इतना अगर नहीं लिखते हैं, यहाँ से ये भी नहीं लिखेंगे तो चलेगा, ये भी नहीं लिखेंगे तो बिल्कुल चलेगा। सिर्फ आपको लिखना कितना है, इतना अगर आप लिखते हैं तो दो नंबर पक्का आपको मिल जाएगा। चलिए दोस्तों आगे चलते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कहता है। दूसरा नंबर क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। दूसरा नंबर क्वेश्चन साथियों बोलता है कि लिथियम बीसीसी क्रिस्टल बनाता है। अगर लिथियम के इकाई सेल के एक तरफ कोर की लंबाई तीन सौ इक्यावन पिकोमीटर है, तब इसकी परमाणु त्रिज्या की गणना करें। आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा सत्रह और तीन, दो हज़ार सत्रह और दो हज़ार तीन में ये क्वेश्चंस पूछा गया है और फिर से ये अठारह और उन्नीस में, उन्नीस में भी पूछा गया था और आशा है कि 2024 में भी ये क्वेश्चंस रिपीट होगा और बिल्कुल होगा रिपीट। तो चलिए इसका आंसर जानते हैं। लिथियम बीसीसी क्रिस्टल बनाता है। अगर लिथियम की इकाई सेल की एक तरफ कोर की लंबाई तीन सौ इक्यावन पिकोमीटर है, तब उसकी परमाणु त्रिज्या की गणना करें। तो देखिए लिथियम बीसीसी क्रिस्टल की ये उत्तर है कि लिथियम बीसीसी क्रिस्टल की संरचना रखता है, बिल्कुल रखता है, ये इतना आपको पहले लिखना है। उसके बाद नीचे लिखना है कि लिथियम के लिथियम की इकाई सेल की लंबाई तीन सौ इक्यावन पिकोमीटर यहाँ पर आपको दिया हुआ है। क्योंकि यहाँ पर लिखना है कि बीसीसी क्रिस्टल है, इसका फॉर्मूला होता है, सबसे पहले आपको याद रखना है A root under three by four R. जैसा कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ है A root under three, A root under three बराबर फोर आर. कभी कभी तो आपको ऑब्जेक्टिव में ये सीधा यहाँ से पूछ देगा कि बीसीसी लिथियम बीसीसी क्रिस्टल संरचना का फॉर्मूला क्या होता है इकाई सेल में कोर की लंबाई। तो ये कोर की लंबाई की तरफ ये क्वेश्चन आपको एक bihar board एग्जाम में ये ऑब्जेक्टिव में पूछ सकता है। फिर यहाँ पर आपको यहाँ पर आर का वैल्यू निकालना है, करना क्या है, परमाणु त्रिज्या की गणना करना है साथियों। तो आर के वैल्यू निकालना है तो क्या करेंगे, आर बराबर ए रूट अंडर थ्री ऊपर रह जाएगा और ये फोर, ये फोर नीचे आ जाएगा, तो आर बराबर A root under three by four हो जाएगा। नीचे लिखना था अतः बीसीसी क्रिस्टल एक परमाणु परमाणु त्रिज्या है। और यहाँ पर आपको सबका मान डालना है और इसका आंसर हो जाएगा आर बराबर, यहाँ पर दिया हुआ था ए का मान दिया हुआ है तीन सौ इक्यावन और root under three one point seven three two होता है और नीचे फोर दिया हुआ है। टोटल कट कट कर एक सौ इक्यावन पॉइंट नाइन एट पिकोमीटर इसका राइट आंसर आ जाएगा।
तो साथियों ये रहा दूसरा नंबर क्वेश्चन, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ले लीजिए screenshot. Very very important question है साथियों, फिर से ये रिपीट कर सकता है। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये bihar board में बहुत बार पूछा गया है, अंतर स्पष्ट करें। बोला है कि शॉटकी त्रुटि और फ्रेंकल त्रुटि के बीच क्या अंतर है। जैसा कि आपकी स्क्रीन के सामने दिखा होगा 2016 और 2011 में भी ये प्रश्न रिपीट किया गया है और 2019 और 21 में भी ये क्वेश्चन रिपीट किया गया था। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये तीसरा नंबर क्वेश्चन, फ्रेंकल और शॉटकी में अंतर बार बार bihar board पूछता है। तो चलिए इसका अंतर देखते हैं क्या है। सबसे पहले आपको एक ऐसा चार्ट बना लेना है, ऐसा चार्ट बनाना है आपको। उसके बाद यहाँ पर एक लाइन में लिखना है, पहले ऊपर यहाँ पर लिख देना है कि शॉटकी और फ्रेंकल त्रुटि दोष में अंतर। उसके बाद दो लाइन बनाना है, बनाना है, एक में लिखना है शॉटकी दोष, दूसरा में फ्रेंकल दोष। और फर्स्ट में सबसे पहले डिफ्रेशन क्या लिखना है, फर्स्ट का सबसे पहला लिखना है यह एक रिक्तिका दोष है। शॉटकी क्या है, हमने पहले क्वेश्चंस में बताया कि एक रिक्तिका दोष है, अपने स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर चला जाता है। अर्थात इसमें समान संख्या में क्या लिखना है, समान संख्या में धनायन और ऋणायन अपने सामान्य जालक स्थितियों से विलुप्त हो जाते हैं। हमने बताया कि अपने समान संख्या में मान लीजिए धनायन ये हुआ ऋणायन, तो समान संख्या में दोनों निकलेंगे, एक साथ निकलेंगे और ये लुप्त हो जाते हैं, एक जालक को छोड़कर यहाँ से चले जाते हैं। मान लीजिए जालक हुआ और यहाँ से प्लस माइनस प्लस माइनस ऐसे है, तो ये लुप्त हो जाते हैं यहाँ से। चलिए उसके बाद दूसरा, दूसरा बॉक्स में क्या लिखना है, दूसरा इधर फ्रेंकल त्रुटि में आपको क्या लिखना है, यह एक अंतरकाशी दोष है। क्या है, अंतरकाशी दोष है, अर्थात इसमें आयतन आयन क्या आयन सामान्यतः धनायन अपनी सामान्य जालक स्थितियों को त्याग कर अंतराकाश स्थान ग्रहण कर लेते हैं। आपको क्या बताया, ये एक मान लीजिए बॉक्स है और इसमें ये धनायन ऋणायन भरे हुए हैं। क्या है, एकदम लाइन बाय लाइन धनायन ऋणायन एकदम पूरी तरह से भरा हुआ है, माइनस प्लस माइनस प्लस। क्या हुआ, एक अंतरकाशी दोष अर्थात में समान क्या बोला, आयन सामान्यतः अर्थात क्या धनायन, क्या सिर्फ सामान्यतः धनायन, ज़्यादा करके धनायन, मान लीजिए धनायन है और ये अपने स्थान को छोड़कर यहाँ पर आ गया, कहाँ पे, यहाँ पर आ गया, ये आ गया प्लस। इसी को क्या कहते हैं, फ्रेंकल। फ्रेंकल से याद रखिए फंस जाना, क्या फ्रेंकल से फंस जाना यानी अपने घर से ही निकल के किसी कोने में फंस जाना, इसी को फ्रेंकल कहते हैं। तो क्या हो जाएगा, यह एक अंतरकाशी दोष है, अर्थात इसमें आयन सामान्यतः धनायन जो अपनी सामान्य जालक स्थिति को त्याग देता है यानी छोड़कर अंतराकाश स्थान ग्रहण कर लेता है। और ये क्या था, समान संख्या में धनायन और ऋणायन वहाँ से गायब ही हो जाता है। मान लीजिए ये है तो यहाँ से समान, समान संख्या में धनायन ऋणायन गायब हो जाता है और यहाँ पर क्या होता है, फंस जाता है। चलिए दूसरा नंबर पॉइंट में आपको लिखना है, दूसरा नंबर पॉइंट में क्या लिखना है, इसमें धनायन और ऋणायनों का आकार लगभग समान होता है। क्या इसमें धनायन और ऋणायन का आकार, आकार के बारे में दूसरा नंबर पर लिखना है कि समान होता है। और उसी दूसरी तरफ क्या लिखना है आपको, इसमें धनायनों का आकार छोटा एवं ऋणायनों का आकार बड़ा होता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दूसरा नंबर पॉइंट होगा साथियों कि इसमें धनायन और आकायन का ऋणायन का सॉरी धनायन और ऋणायन का आकार लगभग समान होता है। और दूसरा में लिखना है इसमें धनायन और क्या धनायन का आकार छोटा, धनायन का आकार छोटा और ऋणायन का आकार बड़ा होता है। ये इम्पोर्टेंट लाइन है दूसरा नंबर। चलिए तीसरा में क्या लिखना है आपको, तीसरा में लिखना है साथियों कम से कम पाँच से छः पॉइंट आपको ज़रूर लिखना है अंतर स्पष्ट करने वाले क्वेश्चंस में। तो तीसरा नंबर क्वेश्चंस में, तीसरा नंबर पॉइंट में क्या लिखना है साथियों, इसमें आयन क्रिस्टल जालक से निकल जाते हैं। क्या इसमें आयन, हमने बताया पहले ही बताया कि आयन क्रिस्टल जालक से, ये क्रिस्टल जालक से आयन क्या होते हैं, विलुप्त हो जाते हैं। क्या, क्या होते हैं, विलुप्त हो जाते हैं। क्या होते हैं, क्रिस्टल जालक से आयन ऐसे विलुप्त हो जाते हैं, धनायन और ऋणायन। और इसमें क्या बोल रहा है, इसमें आयन अंतराकाश, अंतराकाश में चले जाते हैं। हमने पहले भी बताया कि इसमें अपने जगह छोड़कर उसी स्थान, उसी जगह के अगल बगल में फंस जाते हैं, यानी अंतराकाश में चले जाते हैं। चलिए चौथा नंबर पॉइंट में क्या लिखना है, इस दोष के कारण क्रिस्टल का घनत्व घट जाता है। इस दोष के कारण क्रिस्टल का घनत्व घट जाता है। मान लीजिए ये एक आपके घर है और इसमें आप है पांच आदमी, ठीक है, आप यहाँ पांच आदमी और यहाँ से आपके दो आदमी चला गया, तो इस घर में जो पहले अस्सी किलो मान लीजिए भार था वो अब पचास किलो हो गया, तो उसका घनत्व क्या हो गया, घट गया। मान लीजिए ये घर था उसमें से दो आदमी चला गया तो उसका घनत्व क्या होगा, घट जाएगा। तो क्रिस्टल का घनत्व क्या होता है, घट जाता है। लेकिन इसमें क्रिस्टल के घनत्व अपरिवर्तित रहता है, कोई प्रभाव क्रिस्टल के घनत्व पर नहीं पड़ता है। क्यों नहीं पड़ता है, क्योंकि इसमें से कुछ निकलता ही नहीं है, सिर्फ निकल कर उसी के अगल बगल में फंस जाता है, तो उसे कोई प्रभावित नहीं होता है घनत्व पर। चलिए पांचवा पॉइंट भी लिखेंगे आप, कम से कम आपको लघु उत्तरीय प्रश्न में पांच पॉइंट आवश्यक लिखना है। तो पांचवा पॉइंट में आप क्या लिखेंगे, इसमें पैरावैद्युतांक का मान अपरिवर्तित रहता है। पैरावैद्युतांक का मान अपरिवर्तित रहता है, इसमें पैरावैद्युतांक का मान बढ़ जाता है। आप ये लाइन से नहीं याद होगा तो कोई बात नहीं, ऊपर नीचे आप लिख सकते हैं, इसका अंतर लिखना होगा तो लिख सकते हैं। और कम से कम तो पांच अंतर आपको ज़रूर लिखना है, तब आपको दो नंबर पक्का मिलेंगे। दो नंबर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है और दो नंबर पाँच पॉइंट लिखना होगा तब आपको मिलेंगे। चलिए छठा नंबर बोलेगा, छठा नंबर क्या, यह दोष उच्च समन्वय संख्या वाले क्रिस्टलों में पाया जाता है। क्या यह दोष उच्च समन्वय संख्या वाले क्रिस्टलों में पाया जाता है। और इधर लिखना है यह दोष निम्न समन्वय संख्या वाले क्रिस्टलों में पाया जाता है। चलिए आगे सातवां पॉइंट में क्या लिखना है, इस दोष में क्रिस्टल के स्थायित्व तथा विद्युत चालकता में वृद्धि होती है। और इधर लिखना है फिर से, इस दोष में क्रिस्टल का स्थायित्व घटता है परंतु रिक्तिकों की उपस्थिति के कारण चालकता बढ़ती है। जस्ट उल्टा इसका लिखना है, जस्ट उल्टा, जस्ट उल्टा आपको इसमें लिख देना है। चलिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाएगा उदाहरण। जी हाँ दोस्तों, उदाहरण को आप कम से कम याद कर लीजिए। आप इसमें अगर दो पॉइंट नहीं लिख के दोनों का अगर उदाहरण आप दे देते हैं तो आपको एग्जामिनर दो नंबर पक्का दे देगा। दो नंबर क्या हो जाएगा, पक्का दे देगा। तो उदाहरण इसमें क्या लिख देना है, उदाहरण इसका N A C L, K C L और सी जी सी एल, और इसमें A G C L, Z N S और ए जी बी आर, ये तीन इसमें उदाहरण और तीस इसमें, तीन इसमें उदाहरण आपको याद कर लेना है। चलिए इसका आप स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो ले लीजिए। चलिए इसका पीडीएफ हमने टेलीग्राम पर डाल डाल दूंगा। चलिए, और चौथा नंबर क्वेश्चंस आपके स्क्रीन के सामने ये रहा। ये तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है साथियों, और चौथा ये आपके स्क्रीन के सामने। चौथा बोल रहा है साथियों कि सी एस सी एल, क्या सी एस सी एल की बनावट का संक्षिप्त विवरण दे। ये भी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और 2024 में फिर से ये रिपीट कर सकता है। 5 और 15 में आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, 2005 और 2015 में ये क्वेश्चंस पूछा गया है और 2020 में भी ये क्वेश्चंस पूछा गया है और इधर भी पूछा गया होगा, लेकिन 2024 में भी ये रिपीट होने की पूरी पूरी आशंका इसकी बन रही है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। सी एस सी एल की बनावट का संक्षिप्त विवरण दे। जैसा कि लघु उत्तरीय प्रश्न है तो यहाँ पर आपको संक्षिप्त ही लिखेगा, विस्तार में नहीं पूछेगा। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा कि सी एस सी एल की संरचना यह सरल घनीय कोष्ठ से निर्मित होता है। क्या? सरल घनीय कोष्ठ से निर्मित होता है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है। इसमें क्या बोलता है, इसमें सी एस प्लस को के कण घन के कोनों पर, क्या ये मान लीजिए एक घन है तो सी एस कोने पर रहेगा, सी एस प्लस कहाँ रहेगा, कोना पर, और क्लोरीन कण घन के केंद्र पर स्थित होते हैं। यहाँ पर chlorine ion, chlorine minus ion घन के केंद्र पर स्थित होते हैं, केंद्र पर स्थित होते हैं। यह देखने में काय केंद्रित घन के समान दिखते हैं, यह देखने में काय केंद्रित घन के समान दिखते हैं। क्लोरीन आयन ऐसे रहेगा और ऐसे ऐसे ये जुड़ा रहेगा, तो काय केंद्रित की तरह देखते हैं। तो ये भी चौथा नंबर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा 2024 के लिए। सी एस एल के बनावट का संक्षिप्त विवरण दे। मुझे आशा है कि आप इसके साथ साथ अपने कॉपी में भी आप लिख रहे होंगे कि सी एस सी एल की संरचना लिखे। चलिए इसको दोबारा से हम बताते हैं। यह सरल घनीय कोष्ठिका से निर्मित होता है। इसमें सी एस प्लस के कण घन के कोनों पर तथा क्लोरीन के कण घन के केंद्र पर स्थित होते हैं। ये देखने में काय केंद्रित और घन के समान लगता है। सी एस सी एल के प्रकार, चलिए इसका प्रकार देखते हैं कि कितने प्रकार का होता है।
जैसा कि हमने बताया वो आपको ऐसा में हमने बताया, और ये थ्री डी डायग्राम आपके स्क्रीन के सामने बोल रहा है कि दो, थोड़ा जूम करते हैं, दो निकट आयनों के मध्य दूरी, ये इसका अंतर है, और दो निकट आयनों की मध्य दूरी आर प्लस और आर माइनस की दूरी बैठा रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर टू ले लिया, टू आर प्लस और two R minus root under three, ये इसका फार्मूला होता है। और जैसा कि हमने बताया कि सीजियम आयन कोने पर होता है और क्लोरीन आयन घन के केंद्र पर स्थित होता है। तो कभी आप सीजियम सी एस सी एल की फार्मूला पूछे साथियों तो ये याद रखिए, आर प्लस माइनस बराबर root under three A by two, ये होता है सी एस सी एल का formula. Very very important, objective में आप ये क्वेश्चन पूछ सकता है। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन, जैसा कि हमने बताया कि पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन solide state ठोस अवस्था से आपको निकाल के दिए हैं, जो निश्चित रूप से इस video से ठोस अवस्था से एक क्वेश्चन पक्का आएंगे ही आएंगे 2024 में, और सिर्फ आएंगे तो इसी video से, इससे बाहर आ नहीं सकता, ये गारंटी है। और पाँचवा नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने ये रहा कि पाँचवा नंबर क्वेश्चन बोल रहा साथियों कि बिंदु दोष परिभाषित करे। क्या बिंदु दोष परिभाषित करे, ठोस क्रिस्टल में फ्रेंकल दोष क्यों उत्पन्न होता है। इसमें दो क्वेश्चन आपसे पूछ दिया गया साथियों। पहला पूछा कि बिंदु दोष को परिभाषित करें और दूसरा पूछ रहा है कि ठोस क्रिस्टल में फ्रेंकल दोष क्यों उत्पन्न होता है। जैसा कि आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा होगा, 2009 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और उससे आगे भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और 2024 में भी पूरे पूछने की आशंका है। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं बिंदु दोष के बारे में, क्योंकि सबसे पहले पूछा है क्या बिंदु दोष के बारे में। तो बिंदु दोष के बारे में यहाँ पर आप देखते हैं कि अर्थ क्या बोला है, आदर्श क्रिस्टल ठोस में अवयवी कणों के व्यवस्था में अनियमितता तथा विचलन द्वारा उत्पन्न दोष बिंदु दोष कहलाता है। जो फर्स्ट क्वेश्चन था साथियों उसी को इसमें भी लिखना है। बिंदु दोष और बिंदु दोष के बारे में इसमें भी पूछ रहा है, तो इसमें वही लिखना है कि आदर्श क्रिस्टल क्या बोल रहा है, आदर्श क्रिस्टल ठोस में अवयवी कणों की व्यवस्था में अनियमितता, यानी जो लाइन से था वो बिखर गया था, तो अनियमितता एवं विचलन, विचलित भी हो गया था, द्वारा जो उत्पन्न बिंदु जो होता है दोष कहलाता है, बिंदु दोष उसी को कहते हैं। चलिए फ्रेंकल दोष देखते हैं। दूसरा में पूछा है कि फ्रेंकल दोष क्यों उत्पन्न होता है ठोस क्रिस्टल में। तो फ्रेंकल दोष के बारे में देखते हैं। बोल रहा है कि क्रिस्टल जालक में किसी आयन के अपना जालक बिंदु छोड़कर, क्या अपना जालक बिंदु छोड़कर अंतर्काशी स्थान ग्रहण करने के कारण उत्पन्न हुआ दोष फ्रेंकल दोष कहलाता है। यह मुख्य रूप से यह आयनिक यौगिक का अंतर्काशी दोष है, जिसका खोज छब्बीस में योकोव फ्रेंकल नामक वैज्ञानिक ये किया था। ये इम्पोर्टेंट लाइन है, अगर आप दो लाइन यहाँ तक लिख, यहाँ तक लिख के और ये ये छोड़ दे भी देंगे और ये लाइन लिख देंगे तो पक्का एग्जामिनर आपको दो नंबर पक्का दे देंगे आंख मूंद कर, क्योंकि वैज्ञानिक का नाम किसी किसी को याद रहता है, सबको नहीं। तो यह याद कर लेना है, 1926 में योकोव फ्रेंकल नामक वैज्ञानिक ने फ्रेंकल दोष के बारे में बताया था। चलिए ये देखिए, अनियमितता के बारे में बताया गया है इसमें। यहाँ आपको आपको नज़र आ रहा होगा कि कहीं कहीं माइनस के छोड़कर प्लस घुस गया होगा। ये देखिए, minus plus minus plus minus यहाँ पर लाइन से है और कहीं पर आपको डबल प्लस भी दिखेगी। तो ऐसे आपको यहाँ पर एक स्ट्रक्चर भी बना देना है ताकि एग्जामिनर को लगे कि हाँ अच्छे से डिजाइन किया गया है क्वेश्चंस को। चलिए इसका दो अंतर भी देख लेते हैं। फर्स्ट का रहा यह दोष त्रुटि एवं त्रुटि, क्या बोला, यह दोष त्रुटि उन क्रिस्टलों में पाया जाता है जिनकी समन्वय संख्या कम हो और ऋणायन और धनायन के आकार में बहुत अधिक अंतर हो, अर्थात त्रिज्या का अनुपात कम हो। यानी धनायन छोटा बड़ा और ऋणायन, धनायन छोटा हो और ऋणायन बहुत बड़ा हो, धनायन और ऋणायन के आकार में बहुत अंतर होना चाहिए। यह दोष वही क्रिस्टल दिखाता है। लास्ट में आपको इसका एग्जाम्पल याद करना है साथियों, जैसा कि A G C L, Z N S और A G B R, A G L और सी ए एफ आदि। ये वो एग्जाम्पल है जो फ्रेंकल दोष दिखाता है। तो ये रहा साथियों टॉप फाइव क्वेश्चंस आपके यकीन बैच में चौबीस वालों के लिए ठोस अवस्था से। तो आज की क्लास कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के पास भी शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों को पास शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Bye bye. जय हिंद, जय भारत।